Hey marshmallows, lover girl explains पे आपका स्वागत है। इस वीडियो के अंदर मैं कंटिन्यू करूंगी Connect की रिमेनिंग स्टोरी को। अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर लेना ताकि हमारा ये साथ आगे भी ऐसे ही बना रहे। पिछले पार्ट में हमने देखा कि किसी सुनसान इलाके में एक और डमी पुलिस को मिलता है। हैरानी की बात तो ये थी कि ये डेड बॉडी मिंजी की नहीं बल्कि किसी और लड़की की थी। वहाँ पुलिस अभी इन्वेस्टिगेशन करने में लगा ही होती है कि तभी हम देखते हैं कि उस डमी के आसपास जो भीड़ इकट्ठा हो चुकी थी उसमें डोंगसू भी मौजूद था। अब अचानक उस भीड़ में मौजूद ऑर्गन सेलर्स की नजर डोंगसू पर पड़ती है, जिसके बाद वो उसे पकड़ने के लिए दौड़ते हैं और कुछ यूं उन लोगों की भागम भाग शुरू हो जाती है। डोंगसू भी भाग ही रहा था कि तभी एक अंडरग्राउंड टनल में डोंगसू का सामना एक गैंगस्टर से होता है, मगर यहाँ भी मून आकर उसे बचा लेती है। जब ये दोनों यहाँ से बाहर निकलते हैं तो मून उसे बताती है कि मैं सुपर ह्यूमंस के ऊपर Connect नाम की एक नॉवेल लिख रही हूँ, जिसमें मैंने तुम्हारे जैसे लोगों के बारे में लिखा है जिनके पास अलग तरह की सुपरनेचुरल पावर्स होती है, जैसे कि बॉडी के किसी भी ऑर्गन को अलग करने के बाद भी उसका वापस जुड़ जाना। अब आगे हम देखते हैं कि डोंगसू मून की सभी बातों को ध्यान से सुनने के बाद उसे thank you बोलकर वहाँ से चला जाता है। इस बार वो दोनों अपने फोन नंबर्स एक्सचेंज कर लेते हैं। दूसरी तरफ मीनजी साइको जीन को ऑफिस के टेरेस पे बुलाकर उसे सब कुछ बता देती है कि उसे उसकी सच्चाई का पता चल चुका है कि कैसे उसके इस मासूम से चेहरे के पीछे एक बेरहम इंसान छुपा हुआ था जिसने सबको मार के डमी में बदल दिया था। वैसे दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या जीन उसे भी जान से मार देगा या डोंगसू इसे बचा लेगा? आगे कुछ ऐसा होता है कि जब मिंजी और साइकोजिन टेरेस पे थे तो उनका एक कोवर्कर चुपके से उनकी सारी बातें सुन रहा था, मगर अफसोस उसे अचानक किसी का कॉल आ जाता है और उसकी रिंगटोन की आवाज की वजह से साइकोजिन उसे वहाँ देख लेता है। अब ये कोवर्कर बहुत ज्यादा डर जाता है और कहता है, मैं तो बस तुम्हें लेने के लिए ऊपर आया था। मगर मिंजी उसके सामने कहती है कि इसने ही अभी तक सभी लोगों को मारा है। गुस्से में जीन उसे जोर से पंच मार देता है। इसके बाद वो सीधा उस कोवर्कर के साथ मारपीट करता है। डोंगसू भी उसी बिल्डिंग के नीचे पहुंच गया था, मगर अनफॉर्चुनेटली उसके कुछ करने से पहले ही साइको जिन उस को वर्कर को टेरेस से नीचे फेंक देता है और इतनी ऊंची बिल्डिंग से गिरकर उस को वर्कर की मौत हो जाती है। इसके बाद मिंजी के फोन पे किसी का कॉल आता है और उसकी कॉलर ट्यून पे लगे सॉन्ग की वजह से डोंगसू की आंखों में दर्द होता है और उसे विजन में दिखता है कि कैसे साइको जिन मिंजी को भी मारने वाला था। वो जिन को पकड़ने के लिए फटाफट बिल्डिंग के अंदर जाता है तो पुलिस दरवाजे लॉक कर देती है। डोंगसू विजन में देखे जिन के कपड़े को याद करने की कोशिश करता है ताकि वो उसे पहचान सके, क्योंकि अभी तक उसने साइको जिन का फेस नहीं देखा था। उसे ढूंढते वक्त डोंगसू को एक आदमी दिखता है जिसने ठीक वैसा कपड़ा पहना था। डोंगसू भी वॉशरूम में जिन के पीछे जाता है। वो उसे पकड़ने ही वाला था मगर उससे पहले ही पुलिस वहां आकर जिन की जगह डोंगसू को पकड़ लेती है। डोंगसू उन्हें बताने की कोशिश करता है कि असली खूनी बाथरूम के अंदर छुपा हुआ है, मैंने किसी को नहीं मारा, मगर पुलिस ऑफिसर उसकी बात पे ध्यान नहीं देते। वो उसे हथकड़ी लगाकर अपने साथ ले जाने लगते हैं, मगर एक बार फिर मून अपनी आइडेंटिटी छुपाकर वहां आ जाती है और वो डोंगसू को पुलिस से बचा लेती है। मगर जिन तो कब का वहां से जा चुका था। ऑफिस में बैठकर सोचने में लगा था कि आखिर उस टोपी वाले लड़के यानी डोंगसू को उसके बारे में इतना सब कुछ कैसे पता चला, जबकि टेरेस पे तो सिर्फ हम तीन ही थे, फिर उसे इस सब के बारे में कैसे पता चला। फिर जब वो डोंगसू का बनाया वही सॉन्ग प्ले करता है तो उसकी आंख में दर्द होने लगता है और उसे याद आता है कि उस वक्त भी ऐसा ही हुआ था। उसे ये बात समझ आने लगी थी कि उसके शरीर में जो आंख लगी हुई थी उसकी वजह से ही डोंगसू को उसके बारे में इतना सब कुछ पता चल गया था। दूसरी तरफ डोंगसू मून को अपने घर ले जाता है और वहाँ वो दोनों काफी बातें करते हैं, जिसमें डोंगसू उसे अपने बचपन में हुए एक्सीडेंट के बारे में बताता है और स्टोरी फ्लैशबैक में जाती है जहाँ पेड़ पे चढ़ते वक्त नीचे गिर गया था और उसके पैर बुरी तरह टूट गया था। उसके बाकी दोस्त जब उसकी मदद करने उसके पास आते हैं तो वो देखते हैं कि डोंगसू का पैर खुद ही वापस पहले जैसा हो गया था। ये देखकर उसके दोस्त उससे डरने लगते हैं। कुछ बच्चे तो इसे मॉन्स्टर कहकर चिढ़ाते थे और इस हादसे के बाद से उसके फैमिली मेंबर्स भी उससे दूर चले गए थे। फिर एक दिन कुछ गुंडों ने मुझे बेहोश करके मेरी सर्जरी करा के मेरी आंखें निकाली थी। तभी से मेरी एक आंख उस किलर की बॉडी में है। मैं उसे पकड़वाना चाहता हूँ और उससे अपनी आंख वापस लेना चाहता हूँ, मगर मुझे नहीं पता कि वो दिखता कैसा है। मून उसकी लाइफ स्टोरी सुनकर शॉक हो गई थी। वो इमोशनल होकर डोंगसू को कहती है, मैं भी तुम्हारे इस मिशन में तुम्हारा साथ दूंगी। वो डोंगसू को पसंद करने लगी थी और वो उसे काला चश्मा पहनने के लिए देती है ताकि कोई भी उसे अजीब तरह से ना घूरे। वो दोनों खाने के लिए मार्केट से सामान लेने जाते हैं, मगर वहाँ पे मून को डोंगसू का एक पोस्टर दिखता है। दरअसल पुलिस डोंगसू को ढूंढ रही थी जब ये स्टोर से बाहर आते हैं तभी अचानक डोंगसू की आंख में दर्द होता है और उसे विजन दिखाई देता है। इस सीन में साइकोजिन अपनी स्केच बुक पे स्क्रैच करते हुए उसे धमकी देता है कि तुम जो कोई भी हो मेरे रास्ते में आना बंद कर दो, वरना मेरा अगला शिकार तुम ही बनोगे। जिन को डोंगसू की शक्ल अच्छी तरह से याद थी और उसने डोंगसू का स्केच भी अपने बुक में ड्रॉ किया हुआ था। डोंगसू गौर से सब कुछ देखने की कोशिश करता है और उसे कुछ दो बच्चों की पिक्चर नजर आती है, यानी कि इस साइको ने अपना अगला टारगेट ढूंढ लिया था। डोंगसू कैसे भी करके उन बच्चों को साइकोजिन से बचाना चाहता था। अगले दिन जब डोंगसू रात को रोड से जा रहा था तो उसे एक सिंगर उसका गाना गाते हुए नजर आता है। वो जब पास जाता है तो अचानक उसकी आंख में दर्द हो रहा होता है और उसे विजन आता है जिसमें वो खुद को देख रहा है, यानी कि वो किलर वही आसपास से उसी की तरफ देख रहा था। डोंगसू चारों तरफ देखता है और उसकी नजर एक कार के ऊपर पड़ती है। डोंगसू समझ जाता है कि ये जिन की कार थी। वो उसके पीछे भाग रहा होता है मगर पुलिस इंस्पेक्टर उसे अरेस्ट करके अपने साथ ले जाता है। फिर पुलिस स्टेशन में डोंगसू को अच्छे से कूट कर पुलिस इंस्पेक्टर उससे कई सारे सवाल करते हैं, मगर डोंगसू बस एक ही बात दोहराता है कि उसने किसी का खून नहीं किया। हालांकि वो जानता है कि असली मर्डरर कौन है। पुलिस इंस्पेक्टर उससे अकेले में बातचीत करके सच बताने के लिए कहता है और जब डोंगसू के पास कोई और तरीका नहीं बचा था तो वो अपना हाथ तोड़कर उल्टा घुमा देता है, जिसके बाद देखते ही देखते कनेक्ट वाली एबिलिटी की मदद से उसका हाथ पहले जैसा हो जाता है। ये देखकर इंस्पेक्टर को खुद की आंखों पे विश्वास ही नहीं हो रहा था। डोंगसू जल्द से जल्द जिन से अपनी आंख वापस लेना चाहता था, इसलिए वो उसी ऊंची बिल्डिंग से नीचे कूद जाता है। नीचे गिरते ही उसके सर से खून बहने लगता है, मगर उसकी एबिलिटी की वजह से उसके घाव बहुत जल्दी ठीक हो जाते हैं। कुछ देर बाद दिखाया जाता है कि जिस डॉक्टर ने साइकोजिन की सर्जरी की थी उसने उसे चेयर पे लॉक किया हुआ था। जब वो दोनों बातचीत करते हैं तो स्टोरी के फ्लैशबैक में उस दिन को दिखाया जाता है जब वो बुरी तरह इंजर्ड था और उसी डॉक्टर के पास आया था। उस डॉक्टर ने जिनकी सर्जरी करके उसे डोंगसू की आंख लगाई थी। इसके बाद स्टोरी वापस प्रेजेंट में आती है जहां जिन उसी डॉक्टर को एक लोहे की रोड से जोरदार वार करके मार डालता है। डोंगसू और मून दोनों साथ मिलकर डॉक्टर को ढूंढ रहे थे और उन गुंडों को भी कैमरा में देखकर पता चल गया था कि आखिरी बार जिन ने ही डॉक्टर को गायब किया था। दूसरी तरफ उन्हीं गुंडों का एक आदमी डोंगसू का पीछा कर रहा था। मून को जैसे ही इस बात का पता चला तो उस गुंडे और मून का आमना सामना होता है। फिर क्या, मून उस गुंडे को मार डालती है। अगले सीन में डोंगसू अपना फोन देखकर स्माइल कर रहा था। दोस्तों डोंगसू का बनाया गाना लोगों को इतना पसंद आ रहा था कि अब एक प्रोफेशनल सिंगर उसे लाइव गाने वाला था और उसने डोंगसू को इनवाइट भी किया था।
डोंगसू उनसे टेक्स्ट पे बात करके बहुत खुश दिख रहा था। इसके बाद डोंगसू को अचानक विजन दिखता है जिसमें जिन को दिखाया जाता है जो कि डोंगसू का नंबर डायल करता है। इस सीन में डोंगसू और जिन फोन पे एक दूसरे से बात करते हैं। डोंगसू उससे सीधा सवाल करता है, तुम इतने सारे लोगों को क्यों मार रहे हो? जवाब में जिन उसे बताता है कि उसे कैंसर है और वो कुछ ही वक्त के बाद मरने वाला है। अगर वो जिंदा नहीं रह सकता तो वो किसी और को भी जिंदा नहीं रहने देगा। कुछ दिन बाद पुलिस को उसी गुंडे की डेड बॉडी मिलती है जिसे मून ने मारा था। पुलिस इन्वेस्टिगेशन के वक्त उन्हें उस गुंडे के पास एक कैमरा मिलता है जिसमें उसने साइको जिन की बहुत सारी पिक्चर सेव कर रखी थी। ये सबूत मिलने के बाद जिन अब पुलिस की नजरों में प्राइम सस्पेक्ट बन गया था। अगले सीन में मून और डोंगसू की मुलाकात होती है और फाइनली मून एक बड़ा खुलासा करती है। दरअसल वो अपनी चेस्ट के ऊपर एक कट लगाकर डोंगसू को दिखाती है। दोस्तों मून का घाव भी ठीक उसी तरह ठीक हो जाता है जैसा कि डोंगसू के साथ होता है, यानी कि मून और डोंगसू दोनों के पास कनेक्ट होने की ताकत है। इसके बाद ये दोनों एक दूसरे को किस करते हैं। वहीं दूसरी तरफ जिन बिल्कुल डोंगसू के जैसे कपड़े पहनकर उसी सिंगर तक पहुंच जाता है और उसे भी किडनैप कर लेता है। इसके बाद वो डोंगसू को एक वीडियो शेयर करता है जिसमें वो उसे उसके फेवरेट सिंगर को दिखाता है जिसे मार मार के उसने उसकी हालत खराब की हुई थी। ये देखकर डोंगसू को बहुत गुस्सा आता है, मगर इसी बीच वही ऑर्गन सेलिंग गैंग उसके घर में घुस जाती है। उन्हें कुछ समझ नहीं आता कि आखिर वो करे क्या। इतने में मून उसे कहती है कि तुम जाओ, इनसे मैं निपट लूंगी, मेरी चिंता मत करो, मुझे कुछ नहीं होगा। इसी बीच पुलिस को पार्किंग में लगे कैमरा में जिन की शक्ल दिख जाती है, जिससे कि उन्हें ये पता चल गया था कि जिन ने ही सारे मर्डर्स किए थे। इसके बाद डोंगसू फटाफट उस सिंगर को बचाने जाता है और दूसरी तरफ वो गुंडे मून को पकड़ लेते हैं। वो लोग उससे डोंगसू के बारे में पूछते हैं, मगर वो कुछ नहीं बोल रही थी, इसलिए गुस्से में एक गुंडा मून के फेस पे कट लगा देता है, मगर मून का वो घाव कुछ ही सेकंड्स में ठीक हो जाता है। ये देखकर वो गुंडा हंसने लगता है क्योंकि अब उन्हें डोंगसू के अलावा एक और इंसान ऐसी मिल गई थी जिसके ऑर्गन्स बेचकर वो मालामाल हो सकते हैं। पर इन्हें नहीं पता था कि इन्होंने मून को नहीं पकड़ा था, बल्कि मून खुद इनसे डोंगसू को परेशान करने का बदला लेना चाहती थी। वो एक एक करके उन सभी को अच्छा सबक सिखाती है। ठीक रात के ग्यारह बजे डोंगसू जिन की बताई लोकेशन पे पहुंचता है। साइको जिन डोंगसू को मारने के लिए गैस रिलीज करके उसे बेहोश कर देता है। इसके बाद वो डोंगसू को अपनी सीक्रेट लोकेशन पे ले जाता है जहां उसने डॉक्टर और सिंगर को भी रखा था। दूसरी तरफ मून अपने साथ उनसे भी बड़े साइज के मॉन्स्टर को उसकी कैद से चुरा कर उसकी मदद करने के लिए कहती है। इसके बाद वो डोंगसू को बचाने के लिए उस लोकेशन पे जाती है डोंगसू को जब होश आता है तो वो अपने बगल में सिंगर को देखता है जिसके पूरे शरीर पे चोट के निशान थे और वो बस मरने ही वाला था। साइको जीन अपने प्लान के बारे में उसे बताता है। दरअसल वो अपना ब्रेन डोंगसू की बॉडी में ट्रांसफर करना चाहता था और उसकी कनेक्ट की एबिलिटी उससे छीनना चाहता था। वो साइको डोंगसू की उंगली को अलग करके वापस जुड़ते हुए देखकर खुश होता है। इसके बाद वो डॉक्टर की बॉडी का डमी बनाने से पहले डोंगसू और सिंगर को ठंडे कमरे में बंद कर देता है। कुछ देर बाद जब डोंगसू को होश आता है तो उसके सामने उसका फेवरेट सिंगर मर चुका था। ये देखकर डोंगसू की आंखों से आंसू आ जाते हैं। मून अपने साथ लाए मॉन्स्टर के साथ मिलकर जीन तक पहुंच ही जाती है। तभी जीन मून के ऊपर चाकू से वार करती है और उसे पता चलता है कि मून भी कनेक्ट वाली एबिलिटी का इस्तेमाल कर सकती है। इसके बाद डोंगसू वहां आकर जिन को सबक सिखाता है। वो उससे अपनी आंख वापस ले लेता है और वो उसे जान से मारने ही वाला था, लेकिन तभी इंस्पेक्टर अपनी टीम के साथ वहां पहुंच जाता है। वो डोंगसू को समझाता है कि मैं तुम्हारे खिलाफ जो भी सबूत है उन्हें मिटा दूंगा, मगर तुम इसे मारकर अपना बाकी का जीवन खराब मत करो। मेरी मानो तो तुम्हें ये सब भूल कर एक नई जिंदगी की शुरुआत करनी चाहिए। मून भी उसे ऐसा ही करने के लिए कहती है। ड्रामा के लास्ट सीन में हम देखते हैं कि जब डोंगसू और मून टेरेस पे एक साथ अपनी लाइफ स्पेंड करने का डिसाइड करते हैं और आगे बढ़ ही रहे होते हैं, तभी हम देखते हैं कि मिलिट्री के बहुत सारे फाइटर प्लेन्स उन्हें चारों तरफ से घेर लेते हैं और इसी के साथ ये सीजन सस्पेंस के साथ खत्म होता है। दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या पुलिस इंस्पेक्टर ने इनसे झूठ कहा था? और जिस तरह से ये सीजन खत्म हुआ है उसे देखकर लगता है कि शायद इसका सेकंड सीजन भी देखने को मिल सकता है। अगर ऐसा होगा तो मैं आपके लिए उसे एक्सप्लेन करूंगी। एंड I hope कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। कमेंट सेक्शन में आप मुझे अपना रिव्यू जरूर शेयर करना ताकि मैं भी खुद को इम्प्रूव करती रहूं। और हाँ, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज मेरे इस छोटे से चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना ताकि मुझे भी इस सफर में आपका साथ मिलता रहे।